साल 2020, मार्च का महीना, जब कोरोना ने इंदौर में दस्तक दी ये वो समय था, जब शहर को जरुवत थी, वायरस के प्रती जागरुकता की, सही जानकारी की और उसी उदेश से इंदौर टौग ने अपने हैश्टाग इंदौर फाइट्स कोरोना से लोगों को सही जानकारी देकर कोरोना के बारे में जागरुक किया था साल बदला, लेकिन समय फिर एक बार वही आ गया है, जब हमारा शहर इंदौर कोरोना की चपेट में फिर एक बार है प्रती दिन 600 से जादा बढ़ते केसिस, हॉस्पिटल्स में बेड की कमी, लोगों का बिना मास्क लगाए और खुड़ी पर मास्क लगा के घूमना सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ना करना, ये इस बात का संकेत है कि कोरोना की दूसरी लहर और भी जादा घातक हो सकती है तो इंदौर, अगर हमें कोरोना से इस लडाई को जीतना है, तो हमारे पास कोरोना को परास्त करने के लिए एक ही हत्यार है, और वो है वैक्सीन इंदौर शेहर के प्रती अपनी नेतिक जिम्यदारी को समझते हुए, इंदौर टौक इंदौर शेहर में टीका करन जागरुकता का सबसे बड़ा डिजिटल अभ्यान, हैश्टैग इंदौर गेट वैक्सिनेट शुरू कर रहा है इंदौर टौक अपने इस हैश्टैग और अभ्यान के माध्यम से हर इंदौर वासी से ये आग्रह करता है कि वह कोरोना वैक्सीन लगवा कर कोविड-19 वाइरस से अपने आपको और दूसरों को सुरक्षित करें टीम इंदौर टौक इस डिजिटल कैंपेइन की मदद से आप सभी तक कोरोना के टीका करण से जुड़ी सभी सही सूचनाओं, अफवाओं की डीकोडिंग, विशेशगों की सलाहों, टीका करण करवा चुके लोगों की राय और साथ ही टीका करण से जुड़े सभी सवालो लिया है, तो उसे सोचल मीडिया पर हैश्टाग इंदौर गेट वैक्सिनेटेड के साथ पोस्ट करें और इंदौर वासियों को वैक्सीन लगवाने के लिए प्रेरित करें